हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Uttar Pradesh state medical faculty third round counselling के बारे में। तो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक देखते रहें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं या चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के साथ साथ ऑल के बटन पर क्लिक कर लें, जिससे कि सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, फाइनली हम लोग आ चुके हैं Uttar Pradesh state medical faculty की वेबसाइट पर। बहुत सारे स्टूडेंट के कमेंट्स लगातार प्राप्त हो रहे हैं जिनका सेकंड राउंड Counselling में नहीं हुआ या जिनका हो गया है, अगर उन्हें मनपसंद कोर्स नहीं मिला है, स्टूडेंट को मनपसंद कॉलेज या कोर्स नहीं मिला है, वो स्टूडेंट लगातार कमेंट कर रहे हैं। और सबसे ज़्यादा स्टूडेंट लगातार वो कर रहे हैं जिनके में लिखा आ रहा है कि no seat allotted as per your rank and choice locked as. ऐसे स्टूडेंट लगातार कमेंट पे कमेंट किए जा रहे हैं कि सर क्या 3rd round counselling होगी कि नहीं होगी, हमें कैसे पता चलेगा कि 3rd round counselling होगी या नहीं होगी, होती है या कि नहीं होती है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को अंत तक देखते रहें। सबसे पहले बात करते हैं कि 3rd round counselling किन परिस्थितियों में कराई जाती है, क्या लास्ट ईयर करवाई गई थी या उससे पहले करवा होती है कि नहीं हुई थी। तो फ्रेंड बिल्कुल आप कंफर्म रहें, जब सेकेंड राउंड Counselling में कोर्स की सीटें रिक्त रह जाती हैं, बहुत सारे स्टूडेंट उन्हें मनपसंद कोर्स नहीं मिलता है या डिस्टेंस की वजह से बहुत सारे स्टूडेंट जो एडमिशन नहीं लेते हैं, तो जो सीटें बचती हैं, अगर सेकेंड राउंड Counselling में सीटें बचती हैं तो आपका 3rd round counselling Uttar Pradesh state medical faculty द्वारा करवाई जाती है। अब बात करते हैं कि आज से लास्ट ईयर या उससे पहले एक दो साल 3rd round counselling हुई थी कि नहीं हुई, तो, तो बिल्कुल कंफर्म रहें। इसका लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एज ए प्रूफ कि थ-, लास्ट ईयर 3rd round counselling करवाई गई थी Uttar Pradesh state medical faculty द्वारा, जिसका लिंक, प्रूफ लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया गया है कि बिल्कुल आप अनेक बहकावों में ना आए कि 3rd round counselling नहीं कराई जाएगी। लास्ट ईयर भी करवाई गई थी, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया गया है। अब बात करते हैं क्या इस बार आपकी 3rd round counselling करवाई जाएगी, तो बिल्कुल आप निश्चित रहें, ऐसा कभी नहीं होता है Uttar Pradesh state medical faculty के में कि 3rd round counselling ना करवाई जाए। लेकिन इस बात का आप विशेष ध्यान रखें कि 3rd round counselling में सीटों की संख्या केवल उतनी सीमित रहती है जिन सीटों पर सेकेंड राउंड Counselling में स्टूडेंट एडमिशन नहीं लेता है। सबसे ज़्यादा सीटें भर जाती हैं फर्स्ट राउंड Counselling में, और सेकेंड राउंड Counselling में भर जाती हैं। जो सीटें सेकेंड राउंड Counselling के बावजूद जो बहुत कम संख्या में सीटें बचती हैं, बहुत कम संख्या से आप समझ सकते हैं कितनी सीटें बचती होंगी, तो उन्हीं सीटों पर आपकी 3rd round counselling करवाई जाएगी। तो बे फ्रेंड्स बिल्कुल कंफर्म रहें, इस बार भी Uttar Pradesh state medical faculty द्वारा 3rd round counselling करवाई जाएगी और second and first round counselling के तहत आपको अपना सीट लॉक करना होगा। तो फ्रेंड्स फाइनली ये वीडियो आपको कितना हेल्पफुल रहा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अभी तक आपके अगर कोई भी क्वेश्चंस हो जिनके आपको आंसर ना मिल पाए हों तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, पूरा चैनल देख लेते हैं, लगातार वीडियो एंजॉय करते हैं, वीडियो में जो प्रोवाइड किया जाता है लगातार उन्हें देखते रहते हैं, लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हैं। ये बहुत गलत बात है फ्रेंड्स। आपके लिए लगातार हम update Uttar Pradesh state medical faculty Kanpur university लगातार लाते रहते हैं, लेकिन बहुत कम स्टूडेंट, ये बहुत गलत बात है। आप तुरंत चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा जिससे कि आपको लेटेस्ट अपडेट्स आप सबसे पहले मिलती रहे। जैसे ही चैनल द्वारा अपलोड हो आपके पास सबसे पहले आपको अपडेट मिलती रहे, इसलिए तुरंत चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।